सो, अगर आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करते हो तो आपको पता होगा कि मैंने रिसेंटली एक pc बिल्ड किया for my sister because she is learning graphic designing and video editing. अब वो काफ़ी टाइम से मेरा जो पुराना वाला pc है वो यूज़ कर रही थी, बट because वो इतना पुराना है उसमें काफ़ी सारी दिक्कतें आना शुरू हो गई थी। मतलब फोटोशॉप अपने आप क्रैश हो जाता था, pc अपने आप बंद हो जाता था, और because उसे अभी पाँच छः साल हो चुके हैं, I thought it was time for an upgrade. And काफ़ी सोचने समझने के बाद मैंने ये डिसाइड किया कि मैं उसके बर्थडे पर उसे एक नया pc गिफ्ट करूंगा, which is in this month. और प्रॉब्ली जब तक ये वीडियो अपलोड होगा उसका बर्थडे हो चुका होगा, that is twenty fifth of March. अब यूजुअली जब मैं कोई नया pc बिल्ड करता हूँ तो मैं सारे जो पार्ट्स होते हैं वो ऑफलाइन मार्केट से ख़रीदता हूँ और अपने फ्रेंड की हेल्प के साथ उसे पूरी तरीके से असेंबल करता हूँ। But this time I decided to try out this company called Xrig, जो कि कस्टम pc वगैरह बनाते हैं। इनके मैंने इंस्टाग्राम पर कुछ पोस्ट देखे हुए थे जहाँ पर इन्होंने बहुत ही अमेजिंग कस्टम pc बनाए हुए थे। अब फुल डिस्क्लेमर दे दूँ कि ये जो वीडियो है या ये जो pc है ये स्पॉन्सर्ड बिल्कुल भी नहीं है। ये पूरा pc और सेटअप मैंने खुद अपने मेहनत के पैसों से खरीदा हुआ है। अब xrig जो है वो बस बेचने के लिए आपको pc नहीं सेल करते, बल्कि वो आपके रिक्वायरमेंट्स को समझ के उसके हिसाब से आपको pc सजेस्ट करते हैं कि आपके काम के हिसाब से आपके लिए कौन सा pc सही रहेगा। अब मैं यहाँ पर उनके बारे में ज़्यादा बात नहीं करूँगा, वरना ऐसा लगेगा यार इसने पैसे खाए हुए हैं। बट जेन्युइनली यार अच्छे लोग हैं एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली स्किल्ड लोग हैं। तो अगर आप चाहो तो उन्हें चेकआउट कर सकते हो। मैं उनका इंस्टाग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अगर आप लोग सोच रहे हो एक नया pc बिल्ड करने का तो आप जाके इनसे बात कर सकते हो, मेरा नाम ले सकते हो, हो सकता है आपको एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाए। You welcome. तो फाइनली ऑर्डर करने के तीन दिन बाद ये pc मेरे पास डिलीवर हो चुका है। मैंने अभी तक इसे अनबॉक्स नहीं किया है क्योंकि ऑब्वियसली वीडियो बनाना था। तो चलिए साथ में इसे अनबॉक्स करते हैं। फटफट इसे अनबॉक्स करते हैं। बहुत ध्यान से कट कर रहा हूँ मैं, कहीं कहीं pc पे स्क्रैच या डैमेज ना हो जाए। ओके, तो सबसे ऊपर हमें मिल जाता है हमारा graphic card. By the way ये लोग ग्राफिक कार्ड लगा के नहीं भेजते, आपको बाद में ग्राफिक कार्ड इंस्टॉल करना होता है, नहीं तो वो क्या है ना, जो ग्राफिक कार्ड का स्लॉट होता है वो डैमेज हो सकता है, तो इसलिए ये लोग ग्राफिक कार्ड अलग से भेजते हैं। This is my custom sleeve cables. भाई हवा टाइट हो गई मेरी ये खोलते खोलते। ओके हाँ फाइनली। भाई यार मैंने सोचा नहीं था white pc दिखने में इतने ज़्यादा अच्छे दिखते हैं, क्योंकि हमेशा तो हमने तो हमेशा ब्लैक बिल्ड ही किया है, ये पहला वाइट बिल्ड है। बट यार केस बहुत ज़्यादा प्यारा है, compact and nice. So currently this is how the P C looks like. अभी इसमें हमें ग्राफिक कार्ड और कस्टम Sleeved Cables इंस्टॉल करने हैं। Custom sleeve cable I guess already install है। ओके, तो custom sleeve cable already installed है, ग्राफिक कार्ड से हमें इंस्टॉल करना है and we are good to go. अब जब हमारा pc पूरा रेडी हो चुका था तब मैंने सोचा क्यों ना हम लोग अपने सेटअप को भी थोड़ा अपडेट करें ताकि सब कुछ एक वाइट थीम के हिसाब से सही लगे। तो इससे पहले कि हम लोग pc को सेटअप करें और उसके पूरे सेटअप को अपडेट करें, देखते हैं कि उसका करंट सेटअप कैसा है।
Okay, so this is the setup that she is currently using. ये जो मेरा pc है ये पुराना pc है, ऑलमोस्ट इसे पाँच साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं। काफ़ी अच्छा pc है, बट विद टाइम चीज़ें चेंज होती है। वैसे ही इस pc ने भी थोड़ा सा दम तोड़ना शुरू कर दिया है, मतलब कि कभी कभी लैग हो जाता है, कभी कभी अपने आप बंद हो जाता है। ऐसे छोटे मोटे छोटे मोटे प्रॉब्लम्स और दिक्कत दे रहा है। So it's high time to say goodbye to this one. And फिर यहाँ पर है ये Monitor, ये सैमसंग का बाईस इंच का कोई तो Monitor है, मैंने बहुत पहले लिया था, मुझे मॉडल नंबर भी याद नहीं है। And yeah this is my very first mechanical keyboard. तो ये है सर्कल स्क्वाड्रन का कोई तो सीरीज़ का है। मैं बाय the way सारे जो प्रोडक्ट्स आज बता रहा हूँ उन सभी के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। तो मेरा सबसे पहला मैकेनिकल Keyboard है, इसे भी ऑलमोस्ट पाँच से छः साल हो गए हैं, अभी भी बहुत अच्छे से चल रहा है। और yes, it's a very good keyboard. अगर आप लोग कोई डेढ़ दो हज़ार के आसपास मैकेनिकल Keyboard देख रहे हो तो यार डेफिनेटली इसे चेकआउट करो, बहुत अच्छा Keyboard है। And finally we have the mouse. This is the very famous Dell mouse. आपको हर एक ऑफिस में ये Mouse देखने मिल जाता है और सस्ता है बट बहुत अच्छा Mouse है यार जेन्युइनली। तो ये है उसका करंट पूरा सेटअप। तो चलिए इसे पूरा चेंज करते हैं, पूरा निकाल देते हैं और नए pc के साथ सेटअप करते हैं। और हाँ, कुछ और पेरिफेरल्स भी इसमें मैं ऐड करूंगा, जैसे keyboard, mouse and monitor as well.
Through your fingers, I ain't telling no lies.
तो चलिए उसे चेकआउट करते हैं।
So F all the drama, F the karma, just do what you wanna. Promise you got time. Be you and keep looking forward. Don't you look backwards and you'll be fine. Come through and say what you need to. Don't let them put you down. Baby, let me tell you what it feels like being independent, no trouble inside. Baby, you deserve the best of life.
तो इसमें जो Processor हमने यूज़ किया है वो है आई सेवन थर्टीन जेन का थर्टीन सेवन हंड्रेड के, जो कि एक बहुत ही अमेजिंग Processor है। अब ऑब्वियसली हम लोग I nine लेते तो ज़्यादा बेटर होता, पर मुझे एक स्पेसिफिक बजट में इस pc को बनाना था जो कि था वन पॉइंट फाइव लाख का। तो उसके हिसाब से i seven was the best processor. और जिस तरीके का वो काम करती है जैसे graphic designing और बेसिक video editing, तो उसके लिए i seven is good enough. जो ग्राफिक कार्ड हमने यूज़ किया है वो है ज़ोटैक का thirty sixty twelve G B A M edition. Twelve G B graphic card is more than enough. अब यहाँ पर ये एक मिथ है कि ग्राफिक कार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है video editing या आफ्टर इफेक्ट्स या प्रीमियर प्रो यूज़ करने के लिए, बट ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्रीमियर प्रो और आफ्टर इफेक्ट्स जैसे सॉफ्टवेयर के लिए दो चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक है आपका Processor और दूसरा है Ram. तो thirty sixty twelve G B graphics is more than enough for these software, क्योंकि कोई कोई ही इफेक्ट्स है जो Gpu एक्सेलरेशन का फ़ायदा लेते हैं, बाकी सब Ram ही ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो जो Ram हमने यूज़ किया है वो है T Force Delta thirty two G B RAM, sixteen G B के दो स्टिक्स है और दो स्लॉट्स हमने खाली रखे हैं ताकि बाद में हम लोग उसे एक्सपांड करके sixty four G B RAM इसमें इंस्टॉल कर पाए। जो मदरबोर्ड हमने यूज़ किया है वो है एम एस I का Mag B seven sixty M Mortar. हम लोग यहाँ पर एट फिफ्टी what का eighty plus gold edition Deep Cool की तरफ से जो पावर सप्लाई आता है वो यूज कर रहे हैं। जो A I O liquid cooler है वो भी डीप कूल का ही है, which is L S five twenty two forty M M. इसमें किंगस्टन की two T B gen four N V M E S S D है। और ये जो पूरा केस है वो है xrig का Snow Wolf M eighty X chassis. यहाँ पर कुछ ऑप्शनल चीजें भी हमने ऐड की है, जैसे white custom Sleeved Cables और चार A R G B fans. तो ये पूरा बिल्ड जो है ये हमने बनाया है one lakh sixty three thousand में। अगर हम चाहते थे इसे वन पॉइंट फाइव में भी बना सकते थे अगर हम कस्टम Sleeved Cables और A R G B fans निकाल देते, but that was optional. So क्योंकि हमारा table and P C white है, सो मैंने ऐड किया है एक white Monitor जो कि है एसर का H A two seventy twenty seven inch I P S monitor. और यहाँ पर Keyboard के लिए मैंने यूज़ किया है यूनजी का Y Z seven five wireless mechanical keyboard. जो Mouse हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो है बहुत ही इनफेमस और बहुत ही बेहतरीन लॉजिटेक का M X Master three S. And जो मैट हम लोग यूज़ कर रहे हैं वो है कवरेट की तरफ से। मैं सारे चीज़ों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाके उसे चेकआउट कर सकते हैं। सो that's all, ये था उसका कंप्लीट pc build. मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या लगता है आपको इस कंप्लीट pc build के बारे में। और मैंने मेरे सेटअप में भी कुछ चीज़ें अपग्रेड की है, तो मैं सोच रहा हूँ कि setup tour twenty twenty three भी जल्दी लेके आऊँ, तो क्या आप उसमें इंटरेस्टेड हो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दे और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर ले। अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो डोप डॉट मोशंस और Nikhil Pawar पे, सारे लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। तो इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.
There's so many ways to be happy. You can do whatever you like. You don't have to be ready. You just gotta trust the right. Don't have to be scary. You just gotta follow the light.